Hey everyone, welcome to the class twenty four. जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह आठ बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पर हम लोग कवर करते हैं इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। तो जैसा कि आपको मालूम है कि आज है मंडे और मंडे को हम लोग दो दिन का इंपॉर्टेंट सेशन है जो कि कवर करते हैं, जिसके अंदर हम लोग संडे का न्यूज़पेपर भी देखेंगे, जिसके अंदर दो तीन आपको तीन चार आपको इंपॉर्टेंट न्यूज़ मिलेगी, आर्टिकल मिलेंगे और साथ में जो है मंडे का भी न्यूज़पेपर करेंगे, जिसके अंदर हम लोग हमारे as usual the Hindu, Indian Express, Financial Express, Jansatta, ये सारे के सारे सोर्सेज, इसके अलावा pib, पीआरएस पे क्या इंपॉर्टेंट है, ये सब है जो कि हम लोग चर्चा करने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ आने वाले चालीस से पैंतालीस मिनट के अंदर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ जानने को मिलेगा और आपके हर एक एग्जाम में इसके बाहर क्वेश्चन देखने की पॉसिबिलिटी नहीं है, क्योंकि हम लोग हर चीज़, हर एक न्यूज़ कवर करते हैं जो कि किसी भी पॉइंट से इंपॉर्टेंट हो, है ना। आपकी नॉलेज से, आपके एग्जाम के लिए कोई फैक्ट है, हर चीज़, कोई स्कीम है, कुछ नया इंप्लीमेंट हुआ है देश में, दुनिया में, कुछ भी नई एक्सरसाइज हुई है, एवरीथिंग हम लोग कवर करते हैं, है ना। तो निश्चिंत होके इसको रेगुलर देखा करो। आप छः महीने देखो, कोई भी एग्जाम आएगा आप बहुत अच्छा परफॉर्म करोगे, एक भी क्वेश्चन आपका करंट अफेयर का गलत नहीं होगा। हो सकता है क्वेश्चन गलत आ जाए लेकिन आपका फैक्ट बिल्कुल सही होगा। <laughs> ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले ये देख सकते हो आप कौन कौन से कितने आर्टिकल्स हैं। आज भी आपको पंद्रह सोलह आर्टिकल देखने को मिलेंगे। the Hindu में काफी अच्छा कंटेंट है। दो दिन के न्यूज़पेपर की अगर मैं बात करूं तो ग्यारह आर्टिकल है, इंडियन एक्सप्रेस में दो, फाइनेंशियल एक्सप्रेस में एक, जनसत्ता में नहीं है, बाकी सारे सोर्सेज पे तीन। तो अगर आप देखोगे तो वही सत्रह टोटल आर्टिकल है जो कि आज हम लोग आने वाले पैंतालीस से पचास मिनट के अंदर कवर करने वाले हैं। Good morning, good morning everyone, good morning. चलिए, तो सबसे पहले अगर आपको करंट अफेयर का बैच ज्वाइन करना है, अगर आपने करंट अफेयर अभी तक नहीं कवर करी है किसी भी एग्जाम के लिए, तो आप यहां से कर सकते हैं। क्लास चौबीस पे करंट अफेयर का बैच मेरा चल रहा है जो कि आने वाले कुछ दिनों में खत्म होगा, तो आपको सारे वीडियो, सारे नोट्स है जो कि मिल जाएंगे। साथ में एस एस सी के लिए बेस्ट इंडिया की टीम आपके पास अवेलेबल है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। और ई ओ आर ओ का बैच है, साथ में साइंस रेलवे के लिए आपके लिए बायोलॉजी और बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का कोर्स है। अगर आप नेट, सेट और असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी करना चाहते हैं तो जे आर एफ अड्डा एप्लीकेशन जो कि डाउनलोड कर सकते हैं। आपको करना क्या है, क्लास चौबीस ऐप डाउनलोड करनी है, उसके बाद प्रिपरेशन में जाना है, उसके बाद आपको यहाँ पे सारे कोर्सेज है जो कि अवेलेबल हो जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले अपना एक आज का कोट ऑफ the day देखते हैं। We grow through what we go through. एक बहुत अच्छी बात है जो कि यहाँ पे बोली गई है कि हम लोग ग्रो वैसे करते हैं जैसे जिन चीजों से हम लोग गो थ्रू करते हैं। अगर आपकी जिंदगी में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, यकीन मानिए, अगर किसी भी तरीके से आप फाइट ही नहीं कर रहे हो, स्ट्रगल ही नहीं कर रहे हो अपने करियर में, तो आप ग्रो भी वैसे ही होंगे। तो हम वैसे ही ग्रो करते हैं जिन चीज़ों से हम लोग गुजरते हैं। तो जितने मुश्किलों से अभी आप गुजर रहे हो, परेशान हो रहे हो, अपनी मेहनत कर रहे हो, फेल हो रहे हो, फिर वापस ट्राई कर रहे हो, तो आपको उतना ही ज़बरदस्त पर्सन है जो कि ये सर्कमस्टेंसेस बनाने वाली है, है ना। आप अगर इस लेवल पे फाइट कर रहे हो ना, तो ज़िंदगी में जब ये नीचे वाली प्रॉब्लम्स आएगी ना, तो ये आपको प्रॉब्लम लगेगी ही नहीं आपको। क्यों? क्योंकि जिस सर्कमस्टेंसेस से प्रॉब्लम्स आप गुजरे हैं ना, उसी तरीके से आपको बिल्ड किया गया है, उन परेशानियों ने उसी तरीके से आपको बिल्ड किया है। तो कहीं ना कहीं ये परेशानियां जो होती है हमारी स्टूडेंट लाइफ के अंदर, ये हमें बिल्ड करती है आने वाले हमारे तीस साल चालीस सालों के लिए। ओके, तो we grow through what we go through, हम वैसे ही ग्रो करते हैं जैसे इन चीज़ों से हम लोग गुजरते हैं। चलिए आगे बात करते हैं संडे के न्यूज़पेपर का। तो संडे के न्यूज़पेपर की फ्रंट पेज की बात करूं तो यहाँ पे इंडियन एयरफोर्स के बारे सॉरी एयर इंडिया के बारे में बताया गया है कि आपको मालूम है एयर इंडिया ने दोस्तों काफ़ी सारे प्लेन्स जो कि बढ़ा दिए हैं, लेकिन सबसे बड़ी समस्या है पायलट्स की। पायलट्स ही नहीं है, सात से आठ हज़ार नए पायलट्स की डिमांड है जो कि अभी राइट now air India के पास अवेलेबल है और आने वाले दिनों के अंदर हो जाएगी, लेकिन ये डिमांड पूरी करना बहुत ही मुश्किल है। राइट now air India की हालत ऐसे हो रखी है कि बहुत सारी फ्लाइट है जो कि ये लोग कैंसिल कर रहे हैं। डेली का पर डे तीन करोड़ रुपए का ये नुकसान है जो कि करवा रहे हैं अपना। लेकिन ये है कि इनके पास में फ्लाइट तो है, ऑडियंस भी है, कस्टमर्स भी है, लेकिन उड़ाने के लिए पायलट नहीं है। तो वो एक यहाँ पे प्रॉब्लम है जो कि बताई गई है। इसके अलावा सी बी आई और मनीष सिसोदिया को लेकर है, जी एस टी को लेकर है और यहाँ पे एल जी को लेकर है। तो फ्रंट पेज पे कुछ भी ऐसा खास इंपॉर्टेंट नहीं है। बारह चीता जो है वो साउथ अफ्रीका से अराइव अराइव कर गए हैं। सेकंड बैच है कूनो नेशनल पार्क के अंदर, आप सभी को मालूम है प्रोजेक्ट चीता के तहत टोटल मिला के ट्वेंटी है जो कि अभी हो गए हैं। संडे के न्यूज़पेपर में कल सेकंड पेज नंबर पे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे डी एम आर सी की एक न्यूज़ है, इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में बात करेंगे। छोटी सी न्यूज़ है लेकिन हमें वो एज यूजुअल जैसे कि हम बात करते हैं कि छोटी भी हो लेकिन हम लोग उसको कवर जरूर करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डी एम आर सी ने दोस्तों सैटरडे को लॉन्च किया इंडिया का first ever indigenously developed signalling system signalling system for operations on a red line. तो जो सिग्नल के जो सिस्टम है ना, पहले हम लोग क्या करते थे कि फॉरेन कंपनी से जो है ना सिग्नल सिस्टम लिया करते थे। सिग्नल सिस्टम क्या काम आता है कि कौन सी ट्रेन रुकेगी, कौन सी जाएगी, कौन सी आपस में जो है ना दोनों का टाइमिंग मैच नहीं होना चाहिए। तो ये जो सिग्नल सिस्टम है ये दुनिया में बहुत कम देशों के पास में। आप ये समझ के देखिए कि ये जो A T S system, signal system जो हमने डेवलप किया है ना, दुनिया में हम लोग दोस्तों सिक्स्थ कंट्री है जिसने इस सिस्टम को बिल्ड किया है और हमने ये इंडिजिनियसली बिल्ड किया है। तो डी एम आर सी और भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड दोनों ने मिलकर सेंट्रल गवर्नमेंट का जो प्रोग्राम है मेक इन इंडिया, उसके तहत आत्मनिर्भर भारत इनिशिएटिव के तहत जो है इसको पूरा किया है। अब इसके बेनिफिट देखिए, दिल्ली मेट्रो में तो इसके बेनिफिट है क्योंकि दिल्ली मेट्रो में आपने देखा होगा हर दो दो मिनट के अंदर ट्रेन रुकती है और धीरे धीरे जो है ना वो मेट्रो का जो स्ट्रक्चर है वो भी फैलता जा रहा है, बहुत ज़रूरी भी है। मेट्रो का बेनिफिट तभी है जब किसी शहर के अंदर आपस में पूरे शहर में मेट्रो कनेक्टेड हो। अगर एक रूट पे मेट्रो चल रही है तो उसका कोई खास बेनिफिट होता नहीं है, है ना, मल्टीपल रूट्स पे कनेक्टेड होनी चाहिए। तो इसीलिए दिल्ली के अंदर बहुत ही अमेजिंग मेट्रो नेटवर्क है, लाइफलाइन मानी जाती है।
है ना। तो ये वाली कहानी है। अब दुनिया में हम लोग छठे कंट्री बन गए। अब ये सेम सिस्टम हम लोग हमारे इंडियन रेलवेज में भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं, जहां पर भी हम लोगों के टाइम का डिले होना प्रॉब्लम काफ़ी होती है, है ना, कई बार बीच में रुक जाती है ट्रेन दूसरी को बाईपास करने के लिए। तो ये जो सिग्नलिंग सिस्टम है ये बहुत ही अच्छा है, जो कि आने वाले टाइम पे इंप्रूव हो जाएगा। आप देख सकते हो दिल्ली के अंदर टोटल नंबर ऑफ लाइन्स जो है वो दस लाइन है मेट्रो की, जो कि आपको देखने को मिलती है। और डेली जो है वो नियर बाय सत्ताईस से तीस लाख लोग हैं जो कि ट्रैवल करते हैं। पच्चीस लाख तो आप कम से कम मान के चलो जो कि डेली ट्रैवल करते हैं। पच्चीस लाख लोग सोचिए अगर वो गाड़ी लेकर या फिर है ना वैसे निकलते पब्लिक ट्रांसपोर्ट से या फिर गाड़ी लेकर निकलते खुद की, तो कितना और ज़्यादा पॉल्यूशन है जो कि हो सकता था, जो कि मेट्रो से बच जाता है। तो मेट्रो बहुत ही अमेजिंग है। चेयरमैन अभी मनोज जोशी है यहाँ पे, दिल्ली के अंदर ही बारह खंबा रोड पे इनका हेडक्वार्टर है। दो हज़ार दो के अंदर इन्होंने अपने ऑपरेशन है जो कि स्टार्ट किए थे। बीस साल है जो कि डी एम आर सी को हो चुके हैं और हर तीन मिनट के अंदर है जो कि गैप ट्रेन है जो कि चलती है। तो आप ये देख सकते हो ये पूरा दिल्ली के अंदर मेट्रो का रूट है जो कि फैला हुआ है। पूरी दुनिया में सेकंड नंबर पे सबसे बड़ा रूट है मेट्रो का। किसी शहर की बात करें तो सबसे पहले तो टोक्यो है, टोक्यो के बाद में सबसे बड़ा नेटवर्क है। तो नियर बाय चार सौ किलोमीटर का टोटल आपको ट्रैक है जो कि आपको मेट्रो के देखने को मिलेंगे, है ना। और सारा इलेक्ट्रिक है, तो यहाँ पे और भी अच्छी बात है कि आ, हमारे लिए जो है ग्रीन एनर्जी का काम है ये, है ना, पोल्यूशन नहीं होता है। आगे बात करते हैं पेज नंबर सात पे चलेंगे। यहाँ पे बात करेंगे रशिया को लेकर। और रशिया दोस्तों एक और आ, इंडिया के लिए अच्छी न्यूज़ है कि रशिया के ऊपर कई सारे सैंक्शन है जो कि लग गए हैं। अब उसकी वजह से क्या हो गया कि रशिया ये बोल रहा है कि यार मुझे कुछ प्लेन्स बनाने हैं, सिविल जेट, जो आप सिविलियन जो लोग काम में लेते हैं ना इधर उधर जाने के लिए, तो अब रशिया उनको मैन्युफैक्चर नहीं कर पा रहा है। तो वो बोल रहा है कि जो इंटरनेशनली हमें जो चाहिए वो इंडिया है जो कि मैन्युफैक्चर करे। बहुत ही अच्छी बात है। देखो समझने की कोशिश करो, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कौन से के बारे में, सुखोई, आ, इसका नाम है Sukhoi super jet, Sukhoi super jet hundred, ये प्लेन का नाम है सुखोई सुपर जेट हंड्रेड। ये एक हंड्रेड सीटर सिविल एयरक्राफ्ट है, सौ लोग हैं जो कि इसके अंदर बैठ सकते हैं। इसको सुखोई कॉर्पोरेशन के द्वारा जो है वो बिल्ड किया गया है। सुखोई कॉर्पोरेशन दोस्तों जो कंपनी है वो एक यहाँ पे लोकल एक और कंपनी थी यू ए सी और यहाँ पे मिग कॉर्पोरेशन, दोनों को मिलकर है जो कि सुखोई कॉर्पोरेशन कंपनी बनी है, बहुत ही बड़ी है जो कि प्लेन्स बनाती है। अब रशिया के ऊपर सैंक्शन लगने से क्या प्रॉब्लम हो गई कि जो इनके पैरामीटर्स हुआ करते थे, जो इक्विपमेंट आते थे वो यूरोप से आया करते थे, अमेरिका से आया करते थे, तो अब इनके पास में नहीं आ पा रहे हैं। तो अब ये बिल्ड नहीं कर रहे हैं। तो ये चाहते हैं कि सुखोई के लिए इंडिया जो है वो इंटरनेशनली जो प्लेन चाहिए वो मैन्युफैक्चर कर दे, क्योंकि इंडिया के ऊपर कोई सैंक्शन नहीं है, इंडिया के पास कैपेबिलिटी भी है। हम लोग अभी तीन कंपनी से बात भी कर रहे हैं हमारे इंजन के लिए। एक तो रॉयल रॉयस से बात कर रहे हैं जो कि ब्रिटिश कंपनी है, एक आपकी अमेरिकन कंपनी क्या बोलते हैं एयरबस हो गई है ना, उससे जनरल इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक जो है अमेरिकन कंपनी, उससे बात कर रहे हैं। एक और कंपनी है सफरान करके, ये फ्रेंच कंपनी है। तो तीनों कंपनी इंजन बनाती है, इनसे भी हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं ताकि हम लोग डोमेस्टिकली ये वाले इंजन की टेक्नोलॉजी लेके खुद प्लेन से जो कि बना सके। तो हमारे लिए डबल फायदे हैं, एक तो हम लोग रशिया के लिए बनाएंगे, पैसे कमाएंगे, यहाँ पे नौकरियां पैदा होगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अभी रिसेंटली एयर इंडिया ने आपको मालूम है एयरबस और बोइंग को एक बहुत बड़ा ऑर्डर दिया है पैंतीस बिलियन डॉलर का, तो वो हम फ्यूचर में खुद भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा एडवांटेज है जो कि रिसेंटली देखने को मिला है। तो United Aircraft Corporation U S A company है, वो हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड के साथ में दोस्तों बातचीत है जो कि कर रही है। इन्होंने प्रपोजल भी दे दिया है। अब हमारे लिए कॉम्प्लिकेशन ये है कि हमें टेक्नोलॉजी निकालनी पड़ेगी, हमें या तो एक अच्छा इंजन कंपनी देखनी पड़ेगी और फिर यहाँ पे एच ए एल पूरी मैन्युफैक्चरिंग लगा के इनकी रिक्वायरमेंट को पूरा करेगा। तो ये यहाँ पे रिसेंटली जो कि हो रहा है। तो इंपोर्ट का रिप्लेसमेंट है जो कि यहाँ पे किया जा रहा है। स्विफ्ट के पेमेंट के भी सैंक्शन लगा दिए हैं रशिया के ऊपर, कोई कंपोनेंट नहीं मिल रहे रशिया के ऊपर, इसीलिए रशिया के सैंक्शन की वजह से उसको इंडिया के पास है जो कि आना पड़ रहा है। ये आप देख सकते हो, ये प्लेन है जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ। ट्विन इंजन रीजनल एयरक्राफ्ट है, कैपेसिटी नियर बाय सौ लोगों की है। रशियन मैन्युफैक्चरर सुखोई के द्वारा इसको बिल्ड किया गया, दो हज़ार आठ में इसकी शुरुआत करी गई, तीन साल बाद इसकी कमर्शियल ऑपरेशन जो कि स्टार्ट करे गए। Near by point eight zero Mach की स्पीड है, बारह हज़ार मीटर तक की एल्टीट्यूड में ये ट्रैवल कर सकता है, है ना। कई सारे चार हज़ार किलोमीटर तक की इसकी रेंज है जो कि देखने को मिलती है। तो अब ये हम लोग अगर बनाते हैं तो हमारे लिए काफ़ी बड़ा एडवांटेज होगा। तो आपसे ये पूछ सकते हैं कि कौन सा एयरक्राफ्ट है जो कि रशिया इंडिया में एच ए एल के साथ में बातचीत कर रहा है बनाने के लिए। तो सुखोई आपको सुपरजेट हंड्रेड सिविल एयरक्राफ्ट है जो कि आपको ध्यान रखना है। सिंपल सा क्वेश्चन है। आगे बात करते हैं पेज नंबर दस। यहाँ पे दोस्तों डिस्कशन किया गया है चाइना को लेकर। आपको मालूम है दोस्तों हमारे कंट्री के अंदर जो है नॉर्मली दहेज प्रथा है जो कि बहुत सालों से देखने को मिलती है और बहुत ही अजीब बात है, मतलब बहुत ही बकवास चीज़ है कि एक दहेज जो कि लिया जाता है, लड़के को खुद को इतना कॉन्फिडेंस ही नहीं है खुद के ऊपर कि वो उसको लगता है कुछ पैसे जो है वो मिल जाएंगे, ये सब चीज़ें मिल जाएंगी और वो सर्वाइव कर जाएगा। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होता है। तो नॉर्थ इंडिया के अंदर मेजरली प्रिविलेंट है, जहाँ पे पैट्रियार्कल सोसाइटी का कल्चर देखने को मिलता है नॉर्थ इंडिया में। यहाँ पे दहेज प्रथा है मेजरली। यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी लोग इसलिए कर रहे हैं कि उनको दहेज मिल जाए, या दहेज मिलने गवर्नमेंट जॉब लगने के बाद वो अपना नेगोशिएशन है जो कि करेंगे। और मेरा तो रिक्वेस्ट जितनी भी लड़कियों से, सबसे पहले ये देखा करो कि जो लड़का है वो क्या उसकी सोच है, क्या सच में उस दहेज के पीछे या दहेज को लेकर उसकी सोच क्या है। अगर उसकी सोच अच्छी है तो आपके लिए शादी के लिए ठीक है, अगर उसकी सोच ऐसी है नहीं है तो लेना ही पड़ता है, हम क्या कर सकते हैं, वो तो आपके परिवार वाले देंगे, ये सब तरीके हैं ये बाईपास करने के।
ओके, तो यकीन मानिए ये रॉन्ग नंबर है, क्योंकि ये सोच आगे बढ़ती है। ये सोच आज एक्स है तो ये वाई हो जाएगी, वाई से जेड हो जाएगी, और धीरे धीरे वही चीज़ है जो कि आपके जीवन के ऊपर डोमिनेटिंग हो जाएगी। समझ गए? तो कोशिश करो आप, लड़कियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि ऐसे लड़कों से दूर रहो, और लड़के भी जो है वो खुद अपना करियर बनाने की कोशिश करो, कोई दिक्कत नहीं है, बराबर दोनों मिलके पढ़ाई करो, दोनों मिलके काम करो, दोनों मिलके अपने एसेट्स जो भी आपको बनाने हैं वो लो, है ना, वो सब करो। तो मैंने खुद ने नहीं लिया था यार, मतलब, तो मैं भी आपको ये रिक्वेस्ट करूंगा कि मत लेना ये सब इन सब चीज़ों में। लेकिन चाइना के अंदर उल्टा सिस्टम हो गया है। चाइना के अंदर क्या हो गया कि इन लोगों ने नाइनटीन एटीज़ में, आप सभी को मालूम है दोस्तों कि आ, एक वो किया था, क्या बोलते हैं, वन चाइल्ड पॉलिसी है जो कि इंप्लीमेंट करी थी, है ना। मुझे मालूम है यहाँ पे कुछ लड़के ये भी वो करेंगे, क्या बोलते हैं, कॉन्ट्राडिक्ट करेंगे कि देखो लड़कियों को भी तो गवर्नमेंट जॉब वाले चाहिए। ऐसा कुछ भी नहीं है यार। <laughs> ठीक है, अब ऑब्वियसली कोई भी लड़की के फादर या लड़के के फादर वो तो अपने बच्चों के लिए बेस्ट चाहते हैं, और उनकी मेंटालिटी में गवर्नमेंट जॉब उनको लगता है कि बेस्ट है या फिर सिक्योरिटी है या जो भी है, है ना, what ever, तो वो उनके अकॉर्डिंगली बेस्ट देखने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये क्राइटेरिया जो है वो नहीं है। आपके अंदर इतने गट्स होने चाहिए ये बोलने के कि भाई मैं मेहनत करूंगा and I will give everything, है ना, हम दोनों मिलकर जो है वो कुछ अच्छा कर लेंगे, या फिर मैं बाहर से की प्रॉब्लम जो है वो रिजॉल्व कर लूँगा, फैमिली जो है she will handle अगर वो बाहर काम नहीं करना चाहती तो तो म्यूचुअली चीज़ें हो जाती है। लेकिन आप में करेज होना चाहिए, दिल होना चाहिए, सबसे बड़ी बात है। <laughs> तो वो वाली कहानी है। लेकिन चाइना में बहुत ही इंटरेस्टिंगली क्या हो गया, देखो उन्नीस सौ अस्सी में इन्होंने वन चाइल्ड पॉलिसी इंप्लीमेंट करी थी और वो बहुत ही बैकफायर करके गई। कभी भी मैं हमेशा बोलता हूँ कि किसी भी चीज़ को अगर आप थोपते हो ना तो वो हमेशा बैकफायर ही करती है। तो उन्नीस सौ अस्सी के टाइम पे हमने तो फैमिली प्लानिंग के ऊपर काम किया और चाइना ने काम किया स्ट्रिक्ट वन चाइल्ड पॉलिसी के ऊपर। अब क्या हो गया उसके रीजन से, जब वन चाइल्ड पॉलिसी इन्होंने इंप्लीमेंट करी ना तो मेजरली क्या हो गया, एक तो उस पूरे देश में पॉपुलेशन का क्राइसिस हो गया, पॉपुलेशन कंट्रोल तो हो गई लेकिन बुजुर्ग लोग तो बढ़ गए और जवान लोग कम हो गए। दूसरी बात, महिलाओं की जो बोलते हैं ना हम लोग ह्यूमन राइट्स, उनका वायलेशन बहुत हुआ, क्योंकि पहला बच्चा जो है वो सभी लोग ये चाह रहे थे कि एक हो और एक वो लड़का हो, क्योंकि उनको फील्ड के अंदर मदद करेगा, बाहर के काम करने में मदद करेगा। चाइना में भी सेम मेंटालिटी थी अस्सी के अस्सी नब्बे के टाइम पे, तो उनको लड़के की चाह के अंदर उन्होंने बहुत सारे अबॉर्शन करवाए और लड़ एक बच्चा और वो एक लड़का हो, इसकी चाह के अंदर लड़के तो बहुत ज़्यादा बढ़ गए और लड़कियां बहुत कम हो गई। अब चाइना के अंदर ऐसी स्थिति आ गई है कि लड़कों को दहेज देना पड़ रहा है लड़कियों से शादी करने के लिए। <laughs> तो यहाँ पे जो पूरा आर्टिकल है ना वो यही है ब्राइड प्राइजेस के बारे में, जो कि चाइना में बहुत ज़्यादा सर्ज है जो कि हो गया है। तो यहाँ का जो फर्टिलिटी रेशियो अगर आप देखोगे वो सिर्फ वन पॉइंट थ्री है, यानी कि ऑन एन एवरेज दो हज़ार सोलह के अंदर इन्होंने वन चाइल्ड पॉलिसी को हटा दिया, टू चाइल्ड पॉलिसी कर दिया, दो हज़ार बीस के अंदर थ्री चाइल्ड पॉलिसी भी कर दिया, लेकिन कोई अडॉप्ट करने को रेडी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एक से ज़्यादा कोई बच्चा करने को रेडी नहीं, क्योंकि कल्चर ही वैसा बिल्ड हो गया ना, तो कोई चाहता ही नहीं है। अब चाइना के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, एक तो बुजुर्ग पॉपुलेशन बढ़ गई है, एक दोस्तों लड़कियों का क्राइसिस बहुत ज़्यादा हो गया है, एक ह्यूमन राइट का वायलेशन भी बहुत ज़्यादा हुआ, और उल्टा अब यहाँ पे लड़कों को दहेज देना पड़ रहा है। <laughs> ठीक है, तो ये क्राइसिस है जो कि यहाँ पे देखने को मिले हैं। तो यही पूरा आर्टिकल है। स्काई रॉकेटिंग प्राइसेस यहाँ पे हो चुकी है एजुकेशन की, बाकी चीज़ों की, तो कोई दूसरा बच्चा करना भी नहीं चाहता और मेजरली लोग शादी भी नहीं करना चाहते। <laughs> एक और ये भी समस्या है। तो लड़कों की यहाँ पे बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो कि डाउरी और इम्बैलेंस, जेंडर इम्बैलेंस है जो कि बहुत ज़्यादा हो गया चाइना की इस फैमिली प्लानिंग के आ, इस पॉलिसी की वजह से। तो अगर आप देखोगे जब इन्होंने वन चाइल्ड पॉलिसी इंप्लीमेंट किया था ना, तो उसके बाद पॉपुलेशन देखिए कितनी ड्रास्टिकली डाउन हुई। फिर दो हज़ार सोलह के अंदर टू चाइल्ड पॉलिसी किया, उसके बाद और ज़्यादा डाउन हो गई, मतलब बच्चे बढ़े नहीं और ड्रास्टिकली नीचे की तरफ चले गए। थ्री चाइल्ड पॉलिसी भी कर दिया, लेकिन उसका भी कोई बेनिफिट नहीं हुआ। वहीं हमने क्या फोकस किया था उन्नीस सौ अस्सी के टाइम पे, हमने फैमिली प्लानिंग के ऊपर फोकस किया था, हमने कोई स्ट्रिजेंट रूल नहीं लगाए थे यहाँ पे। चाइना ने तो एनफोर्स कर दिया, हमने यहाँ पे फैमिली प्लानिंग के ऊपर काम किया, जो कि हमारे लिए आज उसके अच्छे रिजल्ट है जो कि देखने को मिल रहे हैं। चाइना की दोस्तों इस पॉलिसी से क्या क्या नुकसान हुआ? ओके, एक तो अन जो एनफोर्समेंट था बहुत ही अनइक्वल था, गरीब तबके के जो लोग थे, मिडिल क्लास लोग थे, उनके ऊपर ज़्यादा एनफोर्समेंट हुआ, ह्यूमन राइट का वायलेशन हुआ। इसके ऊपर बी बी सी और भी बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं, डॉक्यूमेंट्री नेटफ्लिक्स पे भी डॉक्यूमेंट्री मिलेगी चाइना की वन चाइल्ड पॉलिसी के ऊपर, बहुत ही ज़्यादा ह्यूमन राइट वायलेशन है जो कि हुआ है। पॉपुलेशन श्रिंक हो गई, जेंडर इंबैलेंस हो गया, अबॉर्शन जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए क्योंकि सबको एक लड़का ही चाहिए था, फीमेल है ना, इन्फेंटिसाइड बहुत ज़्यादा बढ़ गए, एक्स्ट्रा जो बेबी हो गए वो इलीगल करार दे दिए गए, तो वो कभी सिटीजन ही नहीं बन पाए, उनके ऊपर फाइन भी लगा दिया गया। पर्सनल वैल्यूज और ओपिनियन की कोई वैल्यू नहीं रही। अब इसका कुछ पॉजिटिव जो है वो क्या देखने को मिला चाइना को, एक तो भाई पॉपुलेशन प्रॉब्लम जो है वो ईज हो गई, पॉवर्टी कम हो गई थोड़ी, और है ना फैमिली जो है वो श्रिंक हो गई, छोटी फैमिलीज हो गई। तो ये कुछ बेनिफिट देखने को मिले, लेकिन इसका जो नेगेटिव इंपैक्ट है वो बहुत ज़्यादा है, समझ गए। तो इनका ये जो पूरा इंस्पिरेशन था ना, ये था दोस्तों किससे, मल्थुसियन सिद्धांत थ्योरी से, मल्थुसियन थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन। इस थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन में ये बोला गया था कि भाई पॉपुलेशन जैसे बढ़ेगी ना, उससे क्या होगा, किसी भी देश को बहुत बड़ी समस्या होगी, क्योंकि उसके जो रिसोर्सेज हैं, जो उसका फूड है, वो उस, वो उस स्पीड से ग्रो नहीं करेगा जैसे कि पॉपुलेशन करेगी। तो इस बात को बहुत ज़्यादा सीरियस है जो कि चाइनीज लोगों ने ले लिया। ओके, तो मैल्थुसियन थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन के अंदर यही बोला गया था, एक थॉमस मैल्थुस करके एक पर्सन थे, उनके द्वारा दोस्तों ये दिया गया था कि क्या होगा, पॉपुलेशन ग्रोथ जैसे होगी ना वैसे फूड की सप्लाई नहीं होगी, इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। तो उनके द्वारा एक किताब लिखी गई थी essay on the principle of population nine seventeen ninety eight के अंदर, अट्ठारहवीं सेंचुरी के अंदर उनके द्वारा ये पॉपुलेशन के ऊपर एक किताब लिखी गई थी कि कैसे जो है पॉपुलेशन और फूड इम्बैलेंस जो कि हो जाएगा और एक देश को बहुत नुकसान होगा। तो इसको बहुत ज़्यादा ही सीरियसली ले लिया चाइना ने और <laughs> इसको इम्प्लीमेंट कर दिया। ओके, इनके द्वारा कहना क्या था, कहना था कि पॉपुलेशन जो है वो रिसोर्सेज को आउटग्रो कर देगी, जिससे बहुत सारी प्रॉब्लम आएगी। लेकिन दोस्तों वेस्टर्न कंट्रीज ने ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने दिया। अब इसको क्रिटिसाइज किया गया वेस्टर्न वर्ल्ड के द्वारा। जैसे कि आज वेस्टर्न यूरोप की बात करें तो पॉपुलेशन यहाँ पे भी राइज हुई है, लेकिन एट the same time इन्होंने फूड सप्लाई को भी ग्रो किया है, क्योंकि इन्होंने टेक्नोलॉजी के ऊपर काम किया, तो फूड और साथ में पॉपुलेशन दोनों बढ़ती चली गई। तो ये थ्योरी जो है वो क्या हो गई, डिसअप्रूव हो गई। इसके अलावा जैसे कि यू एस ए की बात करें तो यू एस ए की दो परसेंट पॉपुलेशन एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करती है, लेकिन उनकी जी डी पी देखोगे तो चौदह ट्रिलियन डॉलर से भी ज्यादा है। तो यानी कि वहां के एग्रीकल्चर पॉपुलेशन यू एस में भी बढ़ी, लेकिन उनकी इनकम भी बहुत अच्छी बढ़ी और अच्छे तरीके से वो लोग इकोनॉमी को भी बढ़ाते चले गए। इसी तरीके से मैल्थस थ्योरी के अंदर एक और बोला गया था कि लिमिटेड फूड सप्लाई की प्रॉब्लम होगी, लैंड की अवेलेबिलिटी नहीं होगी। लेकिन वक्त के साथ में दोस्तों बहुत सारी टेक्नोलॉजी आई जिसने लैंड को एग्रीकल्चर में कन्वर्ट किया है ना, बहुत सारे तरीके निकल गए, ग्लोबलाइजेशन हो गया और लोग एक दूसरे में इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर भी काफ़ी डिपेंडेंट हो गए। तो ये जो थ्योरी थी वो इतनी ज़्यादा रेलिवेंट प्रूव नहीं हो पाई। चाइना ने तो आंखें बंद करके इसको चेप दिया। <laughs> ओके, आज चाइना के सेंसस दो हज़ार बीस के हिसाब से देखोगे तो पॉपुलेशन इनकी पिछले साल के कंपेयर में नीचे चले गई। फर्टिलिटी रेट वन पॉइंट थ्री है, रिप्लेसमेंट रेट होती है पॉपुलेशन को रिप्लेस करने का टू पॉइंट वन। ओके, वहीं पर ही अगर हमारे यहाँ पे बात करें तो हमने दोस्तों पीछे कर दिया चाइना को पॉपुलेशन के अंदर, और दस साल पहले हमारी एनुअल दस साल की जो डिकेडल ग्रोथ थी वो सत्रह परसेंट थी, दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार इक्कीस देखोगे तो हमारी ग्रोथ बारह परसेंट है, यानी कि हमने डिकेडल ग्रोथ कम करी है, समझ गए। इसके अलावा एक्सपेक्टेड है कि दो हज़ार पचास तक हमारे यहाँ पे नियर बाय नियर बाय पौने तीन सौ करोड़ की पॉपुलेशन है जो कि देखने को मिलेगी। और हमने लेकिन काफ़ी कंट्रोल कर दिया, हमारे रिप्लेसमेंट रेट भी दोस्तों टू पॉइंट वन से नीचे आ गया है, टू पॉइंट ज़ीरो पे है। तो दो हज़ार पचास के बाद में हमारे भी यहाँ पे डाउनफॉल है जो कि पॉपुलेशन का देखने को मिलेगा। हम लोग एक डेमोग्राफिक डिविडेंड की अपॉर्चुनिटी है, जैसे कि चाइना के पास में भी अपॉर्चुनिटी थी, जब उनके यंग लोग थे ना तब उन्होंने इंडस्ट्रियलाइजेशन किया और अपनी इकोनॉमी को बहुत ऊपर ले गए। हमारे पास में भी ये मौका है, हमारे पास दो हज़ार पचपन छप्पन तक मौका है, दो हज़ार पाँच से छप्पन तक जब तक हमारी पॉपुलेशन यंग है। हमारी एवरेज एज दोस्तों सत्ताईस है हमारी कंट्री की, चाइना की सैंतीस है, जापान की बयालीस है, यू एस ए की भी सैंतीस एक पैंतीस के आसपास है। तो ये हमारे पास में एक बहुत अच्छा एडवांटेज है कि अगर हम इसको अच्छे तरीके से यूज़ करते हैं बीस तीस सालों के अंदर तो हम लोग भी बहुत अच्छी ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी है जो कि बन सकते हैं, है ना। चैलेंजेस क्या क्या है, एक तो महिलाओं के दोस्तों पार्टिसिपेशन बहुत कम है। आप ये देखिए ना, एक घर के अंदर एक अगर हस्बैंड जो है वो मान लीजिए महीने के दस हज़ार रुपये कमा रहा है और एक परिवार चल रहा है। उसी टाइम पे अगर एक महिलाओं को हम लोग शिक्षित कर देते हैं, जॉब ओरिएंटेड बना देते हैं और इंडिपेंडेंस दे देते हैं कि वो जॉब कर सके, तो अगर वो दस हज़ार रुपये की वो भी जॉब कर रही है तो फैमिली की इनकम डबल हो गई है, आपका लाइफस्टाइल बेहतर हो गया है, आपका पर कैपिटा इनकम बढ़ गया है। तो इस तरीके से सोचिए पूरे देश की इकोनॉमी कितनी ज़्यादा बढ़ सकती है। महिलाओं का पार्टिसिपेशन अभी बहुत कम है, चौदह परसेंट के समवेयर है। यही अगर अट्ठाईस हो गया तो हमारी इकोनॉमी ऑटोमेटिकली दोस्तों डबल हो जाएगी, है ना। हमारी चार तीन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी पाँच छः ट्रिलियन पे पहुंच जाएगी। तो ये बहुत ही ज़रूरी है। आज छोटे मोटे देश भी दोस्तों बहुत अच्छा डेवलपमेंट कर चुके हैं। अगर आप थाईलैंड जाओगे, नेपाल जाओगे, वियतनाम जाओगे, है ना, हर जगह पे आपको महिलाएं जो है वो जॉब में हर एक महिला काम करते हुए मिलेगी। ये बहुत ज़रूरी है। ओके, इन्वायरमेंट का डिग्रेडेशन डेवलपमेंट के नाम पे हो रहा है, इसको भी रोकना जरूरी है। ड्रॉप आउट रेट बहुत ज़्यादा है, एम्प्लॉयमेंट नहीं है, इंफ्रा नहीं है, और इंडियन जो मैक्सिमम लोग जो टैलेंटेड लोग हैं वो इंडिया छोड़ के जा रहे हैं, वर्किंग प्रोफेशनल जो कि हमारे लिए यहाँ पे नौकरी क्रिएट कर सकते हैं वही जा रहे हैं। तो वही वाली बात है कि अगर सारे टैलेंटेड लोग चले जाएंगे तो बच्चे का कौन यहाँ पे नौकरी देने के लिए, बनाने के लिए, काम करने के लिए, है ना, वो वाली कहानी है। तो ये सारे चैलेंजेस है जो कि हमारे अभी राइट now हमें देखने को मिलते हैं। और हम कैसे इसको यूटिलाइज कर सकते हैं आज के हमारे इस पॉपुलेशन को कि जेंडर इक्वलिटी पे फोकस करें, एजुकेशन बढ़ाएं और एंटरप्रेन्योरशिप को एनकरेजमेंट दें। ठीक है, ये चलिए आगे बात करते हैं कल के the Hindu, कल के इंडियन एक्सप्रेस के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो न्यूज़ है वो है U N commission for social development. ये एक यू एन कमीशन है सोशल डेवलपमेंट का। इसकी जो चेयरमैनशिप है वो दोस्तों किसको मिल गई है? रुचिरा कंबोज को मिल गई। रुचिरा कंबोज कौन है? ये हमारी परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है इंडिया टू यू एन, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, है ना। तो ये बासठ सेशन के अंदर चेयरमैन है जो कि इनको बनाया गया है। यूनाइटेड नेशन का जो सोशल डेवलपमेंट कमीशन है ना, ये इकोसॉक के द्वारा इसका फॉर्मेशन होता है और ये काम करता है सोशल डेवलपमेंट के ऊपर कि कैसे जेंडर इक्वलिटी लानी है, कैसे पॉवर्टी कम करनी है, है ना, हेल्थ एजुकेशन को कैसे प्रमोट करना है, उसके ऊपर काम करता है। नाइनटीन फोर्टी सिक्स में इसका फॉर्मेशन हुआ और न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है और इसके टोटल छियालीस मेंबर है जो कि देखने को मिलते हैं, है ना, कमीशन फॉर सोशल डेवलपमेंट की। कोपेनहेगन समिट के बाद में इसका फॉर्मेशन है जो कि किया गया था। अब बढ़ते हैं आज के the Hindu की तरफ। आज के the Hindu की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे सी बी आई ने पोस्टपोन कर दिया मनीष सिसोदिया से जो क्वेश्चनिंग करनी थी। यहाँ पे बात करी गई है दोस्तों इंडियंस गो वेस्ट, तो जो लोग दोस्तों इंडिया छोड़ के वेस्टर्न कंट्रीज में जा रहे हैं उसको लेकर यहाँ पे बताया गया कि कारण क्या है और ये लोग कैसे सेटल हो रहे हैं, इनको सिटीजनशिप कैसे मिल रही है, <laughs> ये एक बहुत बड़ी बात है, है ना। तो उसको लेकर यहाँ पे बताया। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक मंदिर के अंदर जो है कास्ट के इश्यूज है जो कि देखने को मिले, है ना, माइनॉरिटीज को आ, जो है वो सब क्लैश है जो कि आपस में देखने को मिले प्रेयर के टाइम पे, बहुत ही हीनियस क्राइम है एक तरीके से ये, है ना। इसके अलावा जम्मू कश्मीर की न्यूज़ है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो दो हज़ार ग्यारह के बाद से कितने इंडियंस जो है वो फॉरेन की सिटीजनशिप ले चुके हैं, उसका यहाँ पे डाटा है जो कि दिखाया गया। ओके, पिछले दो सालों में देखोगे तो ये नंबर बहुत ऊपर बढ़ गया है, बीस और इक्कीस के अंदर तो बहुत ही ज़्यादा हो गया है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये बताया गया है कि दो हज़ार बाईस में दो पॉइंट दो पाँच लाख, सवा दो लाख भारतीयों ने इंडियन सिटीजनशिप है जो कि गिव अप कर दी, जो कि मैक्सिमम है दो हज़ार ग्यारह के बाद में। और ये लोगों को सिटीजनशिप मिल कैसे रही है, इसका एक मेजर कारण क्या है दोस्तों कि ये लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। ये सारे लोग बहुत ही अमीर हैं और इनके पास इतना पैसा है कि ये फॉरेन में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट अगर आप वहाँ पे ज़मीन ले लेते हो, वहाँ पे इन्वेस्ट कर देते हो, घर ले लेते हो, क्योंकि ये सब बड़े बड़े कंट्रीज़ हैं, यहाँ पे घरों की कमी नहीं है, बहुत घर बने हुए रहते हैं दूर दूर तक और करोड़ों के अंदर मिलते हैं। तो अगर आपके पास पैसा है, अगर आप वहाँ पे इन्वेस्ट कर दो करोड़ों रुपए, तो सिटीजनशिप मिलना काफ़ी आसान हो जाता है। और ये लोग ले क्यों रहे हैं ये सब? क्योंकि बेटर अपॉर्चुनिटीज़ है, हेल्थ केयर सुविधा अच्छी है, क्वालिटी ऑफ लाइफ और एजुकेशन, ये सारे पैरामीटर है। कौन से कंट्रीज में जा रहे हैं? High net worth individuals. High net worth individual H N I, H N I उनको कहते हैं जिनका पास आठ करोड़ से ज्यादा की वेल्थ होती है। समझ गए मेरी बात? एक मिलियन डॉलर से ज्यादा की अगर आपके पास में वेल्थ है तो आप कंसिडर करे जाओगे एच एन आई। हमारे देश में एच एन आई जो है दोस्तों वो साढ़े तीन लाख है जो कि माने जाते हैं ऑफिशियली। <laughs> इसके अंदर मंत्री वंत्री शामिल नहीं है, क्योंकि मंत्री और आपके ये ब्यूरोक्रेट्स ये सब शामिल नहीं है, क्योंकि ऑफिशियली इनकी इनकम इतनी नहीं दिखाए जाते, ये लोग दिखाते नहीं है। लेकिन ऑफिशियली अगर मैं बात करूं तो सिर्फ साढ़े तीन लाख लोग हैं हमारे देश में ऐसे जिनकी नेटवर्थ आठ करोड़ से ज़्यादा की है। अब उसमें से सोचिए साढ़े तीन करोड़ में से साढ़े तीन लाख सॉरी साढ़े तीन लाख में से अगर दो लाख लोग हर साल अगर इस तरीके से विदेश जाते रहे और वहाँ सेटल होते रहे तो हमारे यहाँ तो बचेगा ही नहीं कोई। और साढ़े तीन लाख में से डेढ़ लाख तो सिर्फ आठ इंडियन सिटीज़ में देखने को मिलते हैं जो कि आपकी मेजॉरिटी सिटीज़ है, समझ गए, जो बड़ी बड़ी सिटीज़ है इसके अंदर ही। और तरीके हैं दोस्तों, यू एस का ई बी फाइव वीज़ा है, पोर्चुगल का golden visa, Australian golden talent independent visa, Malta permanent residency programme, Greece residency. ऐसे दुनिया में बहुत सारे देशों ने प्रोग्राम चला रखे हैं कि वो दुनिया में जो अमीर लोग हैं उनको बोलते हैं कि हम आपको एक परमानेंट रहने के लिए यहाँ पे जगह देंगे, गोल्डन वीज़ा देंगे, दस साल बीस साल तीस साल आप रहिए, परमानेंट रेसिडेंटशिप भी दे देंगे, आप कुछ साल रहोगे तो यहाँ पे, लेकिन आप यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करो ताकि वहाँ पे जॉब क्रिएशन हो, लोकल लोगों को बेनिफिट हो। ये सब चीज़ें हैं जो कि यहाँ पे देखने को मिलती है, समझ गए। तो इस वजह से जैसे कि इसमें एक एग्जाम्पल भी दिया गया है कि एक पचास साल के पंकज शर्मा जी है, कनाडा शिफ्ट हो गए दो हज़ार उन्नीस में। उनका ये कहना है कि जब वो दिल्ली में रहते थे तो उनकी बेटी को जो है बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन की प्रॉब्लम होती थी एयर पोल्यूशन की वजह से, उनकी चेस्ट में इन्फेक्शन रहता था। जब से कनाडा शिफ्ट हुए तब से वो प्रॉब्लम बंद हो गई क्योंकि वहाँ पर पोल्यूशन ही नहीं है। तो हमें हमारे यहाँ पे दोस्तों क्वालिटी को इंप्रूव करना पड़ेगा। कई लोग बहुत इस पर प्राउड भी फील करते हैं कि देखो कितने सारे इंडियन जो है वो फॉरेन के सिटीजनशिप मिल रही है उनको। अरे <laughs> ये कोई अच्छी बात है, ये बुरी बात है कि ये लोग विदेश में जाके रह क्यों रहे? जो हमें हमारे इंडिया में पैदा हुए, हमने इनको पढ़ाया लिखाया, हमने इन्वेस्टमेंट किया और ये विदेश में जाके सिटीजनशिप ले रहे हैं, तो रोकना चाहिए ये चीज़ें, हमारे लिए प्राउड की बात नहीं है, है ना। चलिए ठीक है, तो यहाँ पे ये पूरा डाटा है। सबसे ज़्यादा लोग U S A, Canada, U K, Italy, Germany, Australia, इन देशों के अंदर है जो कि आपको देखने को मिलेंगे, है ना। ये सबसे यू एस ए के अंदर नंबर काफ़ी बढ़ गया, Canada, U S A, Netherland, Italy, Sweden, Germany, Singapore, Australia, New Zealand. ये लोकसभा के अंदर डाटा है जो कि दिया गया है। चलिए, तीन तरीके से दोस्तों सिटीजनशिप है जो कि जाती है किसी भी पर्सन के according to the part one of the article. हमारे जो पाँच से लेकर जो ग्यारह आर्टिकल है वो सिटीजनशिप को लेकर ही है। पार्ट टू पार्ट टू जो है वो हमारे सिटीजनशिप को लेकर है, उसमें आर्टिकल पाँच से ग्यारह के बीच में सिटीजनशिप के बारे में मेंशन है। तो देखो, एक तो आप अपनी इच्छा से छोड़ देते हो सिटीजनशिप, दूसरा आपने किसी दूसरे देश की ले ली तो हमें आपकी बर्खास्त करनी पड़ती है, तीसरा आपने ऐसा कोई काम कर दिया कि सरकार ने आपकी सिटीजनशिप कैंसिल कर दी। तो ये तीन ही तरीके हैं। अभी जो ये लोग गए हैं ये दोस्तों पहले और दूसरे की वजह से है, या तो इन्होंने खुद ने त्याग दी सिटीजनशिप या इन्होंने दूसरे देश की ले ली। जब हमारे यहाँ पे डुअल सिटीजनशिप का कोई भी प्रावधान है जो कि नहीं है। आगे बात करते हैं जो कि है तेलंगाना की चिली को लेकर। ठीक है, पेज नंबर छह के बारे में बात करेंगे यहाँ पे और चंद्रयान के बारे में बात करेंगे। देखो यहाँ पे तेलंगाना की जो तेजा नाम की जो चिली है ना, ये दोस्तों बहुत ज़्यादा हॉट है जो कि मानी जाती है, है ना, और इसकी वजह से दुनिया में इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा और एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ता जा रहा है। तो तेलंगाना आपको मालूम ही है, हैदराबाद की जो हैदराबाद बिरयानी, आंध्रा तेलंगाना के अंदर भी मिर्ची अच्छी खासी यूज़ करते हैं खाने के अंदर। और राजस्थान के अंदर आओगे तो राजस्थान में भी आपको तेज़ तर्रार एकदम <laughs> मिर्ची वाला खाना मिलेगा आपको, जो कि हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता लेकिन टेस्ट के लिए बहुत अच्छा होता है। तो बहुत सारे मेरे दोस्तों के जो आते हैं बाहर से, उनकी समस्या होती है कि जब वो राजस्थान में आते हैं तो उनको इतना तेज़ तर्रार खाना मिलता है <laughs> हालत ख़राब हो जाती है। तो राजस्थान में क्या है कि टेस्टी बनाना है तो मिर्ची डाल दो, ये ऐसा लगता है लोगों को। तो जब तक धुआं नहीं निकले कान में से, जब तक खाना खाना नहीं मानते, तो वो वाली कहानी है। तो लेकिन तेलंगाना के अंदर भी दोस्तों सिमिलर सा कल्चर है। तेलंगाना की जो तेजा चिली है वन ऑफ the hottest है दोस्तों, जो कि कई सारे देशों के लिए और कई सारे लोग इसको इंपोर्ट भी करवाते हैं। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे तेलंगाना का सेकंड लार्जेस्ट चिली मार्केट है यहाँ पे, है ना, और खामन करके जगह है, खामम डिस्ट्रिक्ट है, तो वहाँ पर इसका प्रोडक्शन है जो कि किया जाता है और लीडिंग एक्सपोर्टर भी है दोस्तों। पूरी दुनिया में अगर मैं बात करूँ, आपसे पूछेंगे इसके बारे में तेजा चिली कहाँ पे देखने को मिलती है, तो ये आपको तेलंगाना रीजन है जो कि आपको ध्यान रखना है, इसलिए मैंने इसको कवर करवाया है। पूरी दुनिया में सबसे हॉटेस्ट चिली जो मानी जाती है वो दोस्तों कैरोलिना रिपर है जो कि मानी जाती है, है ना। ये सी एस यू जो है ये यूनिट है, इसी से मेजर करते हैं कि कौन कितनी ज़्यादा तीखी है। तो दुनिया में सबसे ज़्यादा तीखी है जो कि इसको बताया गया है, Guinness Book of World Record में नाम है। ये यू एस में देखने को मिलते हैं, उसके बाद में यू एस ऑस्ट्रेलिया में और भी है, तेंदाद स्कॉर्पियन बच, नागा वाइपर है यू के के अंदर है। वैसे हमारी भी है दोस्तों दुनिया में पांचवें नंबर पे गोस्ट पेपर। गोस्ट पेपर जो है हमारे नॉर्थ ईस्ट में देखने को मिलती है, दुनिया के टॉप फाइव के अंदर है और ये भी बहुत ज़्यादा तीखी है। <laughs> ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं चंद्रयान थ्री की। Chandrayaan three lander successfully completes की टेस्ट। पहले मेरे को भी बहुत पसंद था, अगर तीन चार पाँच साल पहले तक भी बात करें मैं भी बहुत तीखा खाया करता था, मतलब मज़ा आता था। लेकिन फिर बाद में पता लगा ना जब कॉम्प्लिकेशंस हेल्थ अच्छी नहीं है, it is not good for the health, तो उसके बाद धीरे धीरे कम कर दिया मैंने।
एक बच्चा बोल रहा है कि पायलट के साथ में कैबिन क्रू की भी डिमांड होगी। हाँ डेफिनेटली है। एविएशन सेक्टर कौन बोलता है कि जॉब नहीं है? एविएशन इंडिया का एविएशन सेक्टर जो है वो बहुत ग्रोइंग सेक्टर है। कैबिन क्रू हो गया या फिर आपके एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग हो गई या फिर आपके प्रोडक्शंस हो गया या फिर आपके पायलट हो गया, ये सब ग्रोइंग है। कोविड में देखो प्रॉब्लम आ गई थी क्योंकि ट्रैवलिंग बंद हो गई थी, समझ गए। लेकिन आप देखो ना कि मिडिल क्लास भी ट्रैवल कर रहा है, अगर करेगा फ्लाइट में ट्रैवल तो डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो हर चीज़ की डिमांड बढ़ेगी। तो इंडिया का एविएशन सेक्टर आने वाले टाइम पे बहुत अमेजिंग है। अभी तो हमारे यहाँ पे बहुत ही कम एयरपोर्ट है, यू एस के कंपेयर में देखोगे तो वन वन टेंथ एयरपोर्ट आपको देखने को मिलेंगे। चलिए ठीक है, बाहर तो क्या छोटी छोटी जगह पे भी आपको प्लेन्स मिलते हैं, छोटे छोटे शहरों में भी कनेक्टिविटी है, लेकिन बस वो है कि प्लेन का टिकट कम और आपके सामान का <laughs> टिकट ज़्यादा लगता है। मैंने फ़्लाइट करवाई थी एक बार, कहाँ से, लंदन से स्कॉटलैंड, एडिन ग्लासगो की, तो मेरे फ़्लाइट के पैसे लगे चार हज़ार और बैग के लगे छः हज़ार। <laughs> और बैग को लेके जाना भी ज़रूरी है। हालांकि मैं तो बहुत छोटा बैग लेके चलता हूँ, लेकिन हो गया था वो बड़ा थोड़ा सा। अपना तो एक बैग होता है जिसमें अपन पंद्रह दिन घूम लेते हैं, जो अपन टाक के घूमते हैं बस उसको एनी टाइम। चलो ठीक है, फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन कैसे होता है इसको लेकर यार कोई सेपरेट वीडियो के ऊपर बात करेंगे। चलो आगे बात करते हैं चंद्रयान थ्री का। दोस्तों रिसेंटली क्या किया है, एक सक्सेसफुली टेस्ट है जो कि कंप्लीट किया है। आपको मालूम है लास्ट टाइम जब चंद्रयान टू किया था तो हमारा जो लैंडर था ना वो अच्छे तरीके से उसने लैंड नहीं किया था, तो उसी को वापस से सक्सेसफुली डेमोन्स्ट्रेट है जो कि किया गया है, समझ गए। ये अभी रिसेंटली हुआ है। तो आने वाले दिनों के अंदर हम लोग क्या कर रहे हैं, चंद्रयान थ्री मिशन है जो कि लेके आ रहे हैं। चंद्रयान टू का ही अपग्रेडेड है, जहां पे साउथ पोल जो है, लूनर साउथ पोल, जो मून का साउथ पोल है उसके ऊपर हम लोग लैंडिंग है जो कि करवाने वाले हैं, है ना। पिछली बार विक्रम लैंडर जो है वो फेल हो गया था, इस बार उसी को हम लोग काम करें। जापान के साथ में दो हज़ार चौबीस में लॉन्च करने का हमारा मिशन है। इस बार बहुत ज़्यादा लैंडर के अंदर टेक्नोलॉजी चीज़ें नहीं डाल रहे हैं हम लोग, सिर्फ उसकी लैंडिंग के ऊपर काम कर रहे हैं। आगे बात करते हैं सेल्फी विद डॉटर, और जी ट्वेंटी कंट्रीज का समिट हो रहा है और यहाँ पे दोस्तों कैंपेन स्टार्ट किया गया सेल्फी विद डॉटर करके, जिसके अंदर कैंपेन में सेक्स वर्कर को दोस्तों थीम है जो कि बनाया गया है। तो स्पॉटलाइट है जो कि दिखाई गई है कि सेक्स वर्कर्स जो है उनकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत सारे हेल्थ के इश्यूज हैं, उनके बच्चों के एजुकेशन के इश्यूज हैं, उनके है ना लाइफ के इश्यूज हैं, उसको यहाँ पे शोकेस है जो कि किया गया है। हमारे देश में ऐसा माना जाता है कि ग्यारह सौ से भी ज़्यादा रेड लाइट एरिया है, है ना। हमारे यहाँ पे दोस्तों प्रोस्टिट्यूशन लीगल प्रोफेशन है जो कि इंडिया के अंदर है, लेकिन बस वो क्या होना चाहिए, देखो एक हमारे देश के अंदर अकॉर्डिंग टू the law ये राइट दिए गए हैं कि कोई भी महिला अगर उसको जॉब नहीं मिल रही है किसी भी तरीके से, अगर वो कमाने योग्य नहीं है तो वो अपनी बॉडी यूज़ करके भी अर्निंग कर सकती है, अपने आ, अपने दो वक्त का खाना है जो कि वो जुगाड़ कर सकती है। इसीलिए इंडिया के अंदर इसको लीगल करा दिया गया। लेकिन और साथ में जो ये बाकी चीज़ें होती है कि ग्रुप के अंदर आप जगह बना लेते हो, पिम्पिंग होती है, लोग आ, ट्रेड करते हैं, है ना, तो ये सब जो है वो इलीगल है। ये सब चीज़ों को कंप्लीटली इलीगल है जो कि बताया गया है। साथ में अगर कोई महिला ऐसा करना चाहे तो कर सकती है प्रोस्टिट्यूशन, लेकिन उसको एक सोसाइटी के एरिया से दूर एक जगह है एक एक प्रॉपर डिस्टेंस है जो कि मेंटेन करना पड़ता है, ये लॉ के अंदर है जो कि देखने को मिलता है। समझ गए? तो इसी वजह से बहुत सारे रेड लाइट एरियाज आपको देश में देखने को मिलेंगे। बहुत सारी मूवीज भी इसमें बताई गई है, जैसे कि एक गंगूबाई करके मूवी आई थी, उसमें बहुत ही अच्छा डेमोन्स्ट्रेशन है जो कि दिखाया गया था कामाटीपुरा जो कि मुंबई के अंदर है, है ना। वैसे बहुत सारे एरियाज देखने को मिलते हैं। तो उन्हीं की प्रॉब्लम है जो कि यहाँ पे दिखाई गई है कि लाखों की तादाद के अंदर हमारे देश में सेक्स वर्कर्स हैं, लेकिन उनकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। उनके हेल्थ एजुकेशन, बच्चों के आइडेंटिटी कार्ड, ये उनकी एक बहुत बड़ी समस्याएं हैं। तो उसी को एड्रेस है जो कि यहाँ पे किया गया है। समझ गए मेरी बात? तो जी ट्वेंटी के अंदर आपको ध्यान रखना है कि फोकस है जो कि थीम के ऊपर किया गया है। आगे बात करते हैं पेज नंबर नाइन के ऊपर। पेज नंबर नाइन के ऊपर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे I T के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो लोकसभा राज्यसभा के अंदर दोस्तों इंफॉर्मेशन दी गई। आपको मालूम है I T department आजकल जो है वो चलते फिरते बहुत ज्यादा राइड मार रहा है, रेड मार रहा है। <laughs> तो उस रेड को जो है वो दर्शाया गया है कि जो ये रेड लग रही है ना I T department के द्वारा, आ, आपके लिए एक अच्छी न्यूज़ देखो, पता है क्या है कि एस एस सी के अंदर आपके वैकेंसी कम नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि स्पेशली एक्सरसाइज और स्पेशली आपकी जी एस टी, इनकम टैक्स, इसके अंदर आपकी कम नहीं होगी, क्योंकि लोग चाहिए <laughs> जी एस टी, ये सारे लोग चाहिए टैक्स लेने के लिए, रेड करने के लिए। तो आपके एस एस सी के अंदर ये अच्छी बात है कि ये नौकरी हमेशा ज़्यादा ही होगी, कम नहीं होगी। बाकी डिपार्टमेंट में कम हो सकती है। तो अभी यहाँ पे यही बताया है डाटा के अंदर दो हज़ार इक्कीस बाईस का तो देखो डाटा सरकार ने दिया नहीं है, उससे पहले का डाटा दिया गया है कि कितना I T rate है जो कि किया गया है और कितना कन्विक्शन रेट है। तो कन्विक्शन रेट दोस्तों बहुत ही कम है, यानी कि रेट तो बहुत मारी है लेकिन कन्विक्शन बहुत कम है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कितने सर्वे जो है वो I T department के द्वारा ओवर the year किए गए हैं, उसका डाटा दिखाया गया है। दो हज़ार सोलह ग्यारह से पंद्रह के बीच में सत्ताईस सौ रेड मारी गई और दो हज़ार सोलह से दो हज़ार बीस के बीच में इकतालीस सौ, चार हज़ार के आसपास रेट है जो कि मारी है। इक्कीस बाईस का डाटा नहीं है, वो डाटा और भी ज्यादा है लेकिन वो अवेलेबल नहीं करवाया सरकार ने अभी। ओके, कन्विक्शन रेट देखिए, सिर्फ पहले तो साठ परसेंट कन्विक्शन था, यानी कि जिन लोगों का रेड मारी उनको सजा हुई है, लेकिन दो हज़ार सोलह से बीस के बीच में जो रेड करी है इसमें मात्र ढाई परसेंट का कन्विक्शन रेट है जो कि देखने को मिलता है। आप देखोगे तो केसेस जो है इस, इस तरीके से राइज है जो कि हुए हैं, है ना, मनी लॉन्ड्रिंग के और ये सब। अब आपके ये डाटा मैंने आपको क्यों अवेलेबल करवाया, क्योंकि आपको यू पी एस सी के अंदर या फिर आपके स्टेट पी सी एस के अंदर इसके ऊपर सवाल है जो कि बन सकता है, I T department को लेकर, करप्शन को लेकर, ये रेट को लेकर, इन सब के ऊपर आपके लिए मेंस में एक सवाल देखने को मिल सकता है। तो आप वहां पे जानकारी दे सकते हैं और उसके बाद में दोस्तों आप इसका एग्जाम्पल है जो कि दे सकते हैं कि कितने केसेस बढ़े, क्या कन्विक्शन रेट रही, क्या सजेशन रहेंगे, क्या प्रोज एंड कॉन्स है जो कि देखने को मिलेंगे। प्रोज एंड कॉन्स क्या है, पॉजिटिव ये है कि भाई डिपार्टमेंट काम कर रहा है, पॉजिटिव ये भी है कि इससे थोड़ा डर भी है, जो टैक्स नहीं चुका रहे हैं, जो इन्वेड कर रहे हैं गलत तरीके से, इवेजन कर रहे हैं, उनको डर भी है। तीसरा अच्छा ये है कि इससे टैक्स बढ़ भी जाएगा डर के डर से। लेकिन इसके कोई नुकसान है। नुकसान क्या है कि भाई एक तो कन्विक्शन रेट बहुत कम है, सज़ा तो हो ही नहीं रही है। दूसरा इसके अंदर क्या है कि गुड़ के साथ में गेहूं भी पिस रहे हैं। तीसरा ये कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा है, एकदम से इतने ज़्यादा केसेस कैसे बढ़ गए, तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का एक कंसर्न है। तो ये प्रोज एंड कॉन्स है जो कि आपको देखने को मिल रहे हैं। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन बना के आप लिख सकते हो डाटा के बिहाफ पे। आगे बात करते हैं पेज नंबर चौदह की तरफ। यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों विराट कोहली के बारे में। विराट कोहली दुनिया में फास्टेस्ट प्लेयर बन चुके हैं जिन्होंने पच्चीस हज़ार रन है जो कि कंप्लीट करे हैं, टेस्ट ओ डी आई सब कुछ मिला के। दुनिया में दोस्तों अभी तक छह ही लोग हैं जो कि ये मार्क अचीव कर चुके हैं, तेंदुलकर, संगकारा, पॉन्टिंग, जयवर्धना और जैक कालिस, और छठे विराट कोहली जिन्होंने सबसे तेज है जो कि करे हैं। पेज नंबर चौदह की बात करें तो यहाँ पे लद्दाख के बारे में बात करेंगे तो ब्रिगेडियर दोस्तों जो बी डी मिश्रा जी हैं वो एल जी नए लद्दाख के हैं जो कि रिसेंटली बने हैं। महाराष्ट्र के भी नए गवर्नर बने रमेश जी। कई सारे राज्यों में जो है अभी शफलिंग है जो कि करी गई थी। तो बी डी मिश्रा जी जो कि रिटायर्ड है वो एल जी है जो कि यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख के दोस्तों बने हैं। काफ़ी टाइम से स्टेटहुड की डिमांड है, छठे शेड्यूल में ऐड करने के लिए दोस्तों लद्दाख की कोशिश हो रही है। सोनम वांगचुक और भी कई सारे लोग हैं जो कि प्रोटेस्ट के ऊपर उतर आए हैं, तो काफ़ी लोगों के द्वारा प्रोटेस्ट है जो कि किया जा रहा है। पहले दोस्तों ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर थे और अभी इनको ट्रांसफर किया गया है। पहले लद्दाख के एल जी कौन थे? माथुर साहब थे जो कि पहले एल जी थे, अभी ये दूसरे एल जी बी डी मिश्रा जी को बनाया गया है। ओके चलिए, तो करंट स्टेटस क्या है? वल्लभ भाई पटेल जी के वन फोर्टी फोर्थ बर्थडे पे दो हज़ार उन्नीस के अंदर जम्मू एंड कश्मीर को दो यूटीज में डिवाइड किया गया था, है ना। तो समझ गए। जम्मू कश्मीर की बात करें तो यहाँ पे आपको एक सौ चौदह मेंबर की पार्लियामेंट थी जहां पे चीफ मिनिस्टर बनाए गए थे। और लेकिन जो लद्दाख वाला रीजन है यहाँ पे एल जी है जो कि यहाँ पे बनाए गए थे, है ना। चलिए, विदाउट एन असेंबली, लद्दाख के अंदर आपको असेंबली देखने को नहीं मिलती है। आर्टिकल टू थर्टी नाइन से टू फोर्टी वन जो है पार्ट एट, उसके अंदर दोस्तों यूनियन टेरिटरी के बारे में चर्चा है जो कि कर रखी है। यूनियन टेरिटरी जो है वो एडमिनिस्टर करी जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा और एक एल जी है जो कि अपॉइंट करे जाते हैं। समझ गए, एक एडमिनिस्ट्रेटर बना सकते हो जैसे कि अंडमान निकोबार लक्षद्वीप में बना रखा है, या फिर वहां पे एक एल जी है जो कि आप बिठा सकते हो। चीफ कमिश्नर भी हो सकता है जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है। ओके, साथ में पार्लियामेंट के पास में पावर होती है कि वो इसके ऊपर काम कर सके, यूनियन टेरिटरीज के ऊपर। पेज नंबर सत्रह, कल दोस्तों जडेजा ने जो है वो ऑस्ट्रेलिया को बहुत ही दो चार घंटे के अंदर ही समेट दिया। सात विकेट है जो कि जडेजा ने लिए। जडेजा अश्विन ने पूरा गेम दो घंटे में चेंज कर दिया। कहां पर साठ रन पे एक विकेट था, उसके बाद में सौ रन पे दस विकेट हो गए, तो खतरनाक परफॉर्मेंस रही। हम लोग बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे रणजी ट्रॉफी के बारे में। तो उनादकट, जयदेव उनादकट जो कैप्टन थे किसके, सौराष्ट्र के, तो उन्होंने दोस्तों नाइन विकेट से बंगाल के ऊपर रणजी ट्रॉफी है जो कि जीत ली है। रणजी ट्रॉफी दोस्तों पिछले कुछ सालों के अंदर ही जो है ना दो बार है जो कि सौराष्ट्र टीम है जो कि जीत गई है। तो रणजी ट्रॉफी सबसे बड़ा हमारा यहाँ पे सबसे अच्छा टूर्नामेंट है जो कि डोमेस्टिक का क्रिकेट का माना जाता है। तो मुंबई के अंदर इसका रणजी ट्रॉफी, ये रणजी ट्रॉफी का लोगो दिखाया गया है, बी सी सी आई के द्वारा करवाया जाता है। बी सी सी आई का हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है, वानखेड़े के अंदर। और उन्नीस सौ चौंतीस के अंदर जो है रणजी ट्रॉफी की शुरुआत करेंगे। रणजी जो है, रणजीत सिंह एक दोस्तों प्लेयर थे जो कि ब्रिटिशर्स के टाइम पे खेला करते थे, ब्रिटिशर्स की तरफ से इंडियन थे, तो उनके नाम पे ये ट्रॉफी है जो कि रखी गई। हालांकि देश की आज़ादी के बाद वो नहीं खेल पाए, उससे पहले खेला करते थे, लेकिन उन्हीं के नाम पे रखा गया। थर्टी एट टीम्स में पार्टिसिपेट करती है। करंट चैंपियन सौराष्ट्र है। Mumbai maximum time forty one time champion है जो कि बन चुकी है। क्वालिफिकेशन ईरानी कप है, वसीम जाफर ने सबसे ज्यादा रन बनाए और राजेंद्र गोयल ने सबसे ज्यादा विकेट है जो कि इसके अंदर लिए हैं। ये इंडियन एक्सप्रेस है, यहाँ पे नब्बे मिनट के अंदर ही ऑसीज को सिम, सिमट दिया। बहुत ही खतरनाक टर्निंग विकेट है जो कि बना रखी है, बॉल ऐसे घूम रही है ना <laughs> मतलब इनको भी लगा होगा कि लगान वाला ही एकदम फील आ गया होगा, ठप्पा यहाँ का रही है, बॉल वहां जा रही है। तो ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जहाँ पे फास्ट पिचेस हैं वहाँ पे ऑसीज बहुत खतरनाक खेलते हैं, लेकिन जहाँ पे टर्निंग विकेट जाते हैं वहाँ पे इनकी टाइट टाइट फिश हो जाती है। <laughs> तो वैसे ही है। तो एक अच्छी टीम वो है जो कि हर पिच पे खेल सके, है ना। चलिए, तो ये फ्रंट पेज है, हम लोग यहाँ पे बात करेंगे जो कि बताया गया दोस्तों न्यूजीलैंड के बारे में। तो यू यू जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर है न्यूजीलैंड के, अभी रिसेंटली जो बने है ना हिपकिंस, उनके द्वारा बोला गया कि जो ये गैब्रियल दोस्तों जो आया है ना अभी यहाँ पे साइक्लोन, ये सबसे बड़ा नेचुरल डिजास्टर पिछले सौ सालों के अंदर जो कि न्यूजीलैंड में बताया गया है। कहीं पर एक तरफ अर्थक्वेक है, कहीं पर एक तरफ साइक्लोन है। तो दुनिया के अंदर दोस्तों काफी क्लाइमेटीज है नेचुरल जो कि देखने को मिल रही है, और काफी लोगों की डेथ हो गई है, काफी लोगों को घर छोड़ना पड़ा न्यूजीलैंड के अंदर स्ट्रॉम की वजह से, वो सब बताया गया है। यहाँ पे बात करेंगे रीएम दो हज़ार तेईस के बारे में, वर्ल्ड का फर्स्ट इंटरनेशनल समिट जो कि करवाया गया artificial intelligence in the military. तो मिलिट्री के अंदर दोस्तों कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज किया जाएगा उसको लेकर ये समिट है जो कि हुआ है नीदरलैंड के अंदर, इसको दोस्तों करवाया गया। री एम दो हज़ार तेईस इसका नाम है जो कि दिया गया है। समझ गए कि कैसे ए आई को डिप्लॉय करें उसको ऊपर यहाँ पे बताया गया है। साउथ कोरिया के द्वारा को होस्ट है जो कि करी गई, दुनिया के अस्सी कंट्रीज के डेलीगेशन है जो कि यहाँ पे देखने को मिले। हमने इसके अंदर दोस्तों पार्टिसिपेट है जो कि नहीं किया। रेस्पॉन्सिबल ए आई क्या होता है? देखो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जब आएगा ना तो अपने साथ बहुत फायदे और बहुत सारे नुकसान भी लेके आएगा। तो एथिकल प्रिंसिपल के साथ में टेक्नोलॉजी को यूज करना बहुत जरूरी है, अदरवाइज तो भाई टेक्नोलॉजी जिंदगी खराब कर देती है। समझ गए? तो वही बात है, मोबाइल फोन को काम में ले रहे हो अच्छी चीज के लिए, बहुत अच्छी बात है। अब उसी में आप गेम खेल रहे हो पूरे दिन, सोशल मीडिया काम में ले रहे हो, टाइम पास कर रहे हो, तो आपके लिए फिर उससे खतरनाक कुछ भी नहीं है, है ना। जहर भी खत, उससे जहर से भी ज़्यादा खतरनाक है वो, वो वाली कहानी है। चलिए, तो एक एथिकल गाइडलाइन होनी ज़रूरी है ए आई डेवलपमेंट का, अकाउंटेबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी, प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करना, है ना, और रेगुलेटर्स होना, ये सब बहुत ज़रूरी है अगर ए आई को इंप्लीमेंट करना है तो। आगे बात करते हैं tribal culture and sustainable development. देखो मोदी जी के द्वारा एक बहुत ही अच्छी बात बोली गई कल, उन्होंने बोला कि हमें ट्राइबल लोगों से सीखना चाहिए कि किस तरीके से वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट करते हैं। अगर हम लोग उनके कल्चर से सीखेंगे, आदिवासी कल्चर से, तो दुनिया की जो ग्लोबल क्लाइमेट की प्रॉब्लम है, ग्लोबल वार्मिंग की प्रॉब्लम है, इसको काउंटर कर सकते हैं। हमारे देश में आपको नियर बाय साढ़े आठ परसेंट की ट्राइबल पॉपुलेशन देखने को मिलेगी। और अगर आप देखोगे ना, आप एक देखो आंखें खोल के, गाँव के अंदर आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट मिलेगा कंपेरेटिवली शहर के। होना उल्टा चाहिए, समझ गए। गांव के अंदर आपको पोल्यूशन नहीं मिलेगा, आपको खाना वेस्ट नहीं जाने देते, पानी, खाना, इलेक्ट्रिसिटी, इसकी थोड़ी वैल्यू करी जाती है, समझ गए। और मिट्टी हो गया, आपके एनिमल हो गया, इनका ध्यान रखते हैं, इनका ख्याल रखते हैं। वैसे ही आदिवासी कल्चर में तो और ज़्यादा होता है कि वो लोग अपने पेड़ों का, बाकी चीज़ों का, है ना, कितना ख्याल रखते हैं। तो उसी को एक एग्जाम्पल है जो कि बताया गया कि दुनिया की जो प्रॉब्लम चल रही है ना, सॉइल की quality, biodiversity loss, water scarcity, pollution, climate change, इन सबका सोल्यूशन है जो कि आदिवासी कल्चर में देखने को मिलता है। आदिवासी कल्चर में दोस्तों कम्युनियल साथ में रहते हैं लोग, कनेक्शन रहता है नेचर के साथ। आपने मूवी देखी होगी जेम्स कैमरन की, अभी रिसेंटली आई थी Avatar the way of water, उसमें कितना सही चीज़ें दिखाई है यार इन्वायरमेंट को लेकर, और कितनी रियलिटी दिखाई है कि जापान वापान कितने कंट्रीज जो है ना वो वेल्स को मारते हैं, है ना, मतलब उनकी पॉपुलेशन कम कर रहे हैं, हंटिंग कर रहे हैं उनकी पैसों के लिए, बाकी चीज़ों के लिए, किस तरीके से हम लोग फॉरेस्ट ख़त्म कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें उसमें प्रैक्टिकली दिखाई गई है जेम्स कैमरन की मूवी के अंदर। चलिए, सेल्फ सफिशिएंसी, लोग अपना खाने को ध्यान रखते हैं, स्पिरिचुअल बिलीव रखते हैं, फोक आर्ट एंड क्राफ्ट के ऊपर बिलीव रखते हैं, ये सब चीज़ें मेंटेन करते हैं। तो हमें ये चीज़ें सीखनी चाहिए, है ना, कि किस तरीके से हमें आदिवासी कल्चर हमें हमारी ज़िंदगी में भी ऐड कर सकें। तो हमें रेस्पेक्ट करना चाहिए नेचुरल इन्वायरमेंट का, कंजर्वेशन का, कम्युनिटी बेस्ड डिसीजन मेकिंग होनी चाहिए, है ना, इंटीग्रे इंटर जनरेशनल नॉलेज शेयरिंग होनी चाहिए, प्रमोशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी का, रिन्यूएबल एनर्जी का, वाटर रिसोर्स का। हम लोग बिजली, पानी, इलेक्ट्रिसिटी का दोस्तों बिल देते हैं, इसका मतलब ये नहीं कितना भी यूज़ कर ले, ये हमारे लिए यूज़ के लिए है, एक्सप्लॉयटेशन के लिए नहीं है। आप यूज़ करो, आगे बाईपास करो, जितना यूज़ है आपके लिए, समझ गए। चलिए आगे बात करते हैं। चैलेंजेस दोस्तों ये सारे हैं जो कि देखने को मिलते हैं, है ना। चलो आगे बात करें तो गवर्नमेंट के कई सारे इनिशिएटिव है। ट्राइफेड इनिशिएटिव, ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए संकल्प से सिद्धि प्रोग्राम, वैसे ही बहुत सारे प्रोग्राम है जो कि सरकार के द्वारा चलाए गए हैं। और बात करें तो लावनी के फोक डांस को लेकर, देखो महाराष्ट्र का बहुत ही फेमस डांस है डांस है है ना लावनी। अभी रिसेंटली दोस्तों कई लोगों ने इसके ऊपर कमर्शलाइज करने के और वल्गर परफॉर्मेंस करने के कई सारे सीनियर आर्टिस्ट के द्वारा जो है अक्यूज है जो कि किया गया। उसके बाद में दोस्तों ये थोड़ा सा लाइट में आ गया, न्यूज़ में आ गया, इसीलिए हम लोग यहाँ पे बात करें तो लावनी क्या है, ट्रेडिशनल फोक आर्ट है जो कि महाराष्ट्र में देखने को मिलती है। महिला डांसर्स इसके अंदर एक पुराना एक बहुत लंबी साड़ी है जो कि ब्राइट कलर की यूज़ करते हैं, मेकअप करते हैं, है ना, घूंघर और घुंघरू के साथ में परफॉर्म करते हैं, ढोलक इसमें यूज़ होती है। और ये बहुत ही पुरानी दो सौ तीन सौ साल पुराना डांस है। लेकिन क्या हुआ था, फेमस कब हुआ था, जब ये थे ना अपने क्या बोलते हैं पेशवास थे, उस टाइम पे दोस्तों ये डांस है जो कि बहुत फेमस हो गया था, समझ गए। चलिए, तो इस तरीके के और भी बहुत सारे फोक डांस है जो कि आपको देखने को मिलते हैं हर एक राज्य के अंदर। देखो क्लासिकल डांस और फोक डांस के अंदर है ना उसका बहुत फर्क है। क्लासिकल डांस में क्या होता है कि आपको ट्रेनिंग लेनी पड़ती है, हर चीज हर हाथों का जो आ, एक होता है ना एक्शन जो है वो मैटर करता है, आपको सीखना पड़ता है। आपको प्रॉपर डांस, आपका प्रॉपर ड्रेस होती है, प्रॉपर मेकअप होता है, प्रॉपर आपको हैंड्स के मूवमेंट, फिंगर्स के मूवमेंट, क्लासिकल डांस में सब कुछ सीखना पड़ता है। जैसे कि भरतनाट्यम है, कथकली है, कथक है, ये सब डांस है। वहीं पर ही दोस्तों जो फोक आर्ट होते हैं ना, इसके अंदर फोक में क्या होता है कि इतना ज़्यादा लोड नहीं होता, आपके डांस कर सकते हो, मतलब इसमें इतनी ज़्यादा ट्रेनिंग इन्वॉल्व नहीं होती। भंगड़ा वंगड़ा है, डांडिया वांडिया है, सभी लोग कर लेते हैं नॉर्मली देखा जाए तो एक तरीके से हाथ पैर तो हिला ही लेते हैं, है ना। तो परफेक्शन की इसमें रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो इस तरीके के बहुत सारे फेमस डांस आपको देखने को मिलेंगे। ये आप पे देखिए, ये सारे के सारे फोक आर्ट्स हैं, आप पीडीएफ में से पढ़ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में आता है सवाल यहाँ पे इस पर, ठीक है। ये सब रासलीला और ये सब है ना, नौटंकी और ये सब। वोलेटाइल क्या होते हैं दोस्तों, देखो रिसेंटली कई सारे ऐसे एलिमेंट है जो कि सॉलिड और लिक्विड से वेपर में कन्वर्ट हो जाते हैं बहुत लो टेम्परेचर पे, समझ गए। जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड है, nitrogen, ammonia, hydrogen, methane, sulphur, ये क्या होते हैं सॉलिड और लिक्विड से वेपर में कन्वर्ट हो जाते हैं लो टेम्परेचर के ऊपर। तो साइंटिस्ट ने दोस्तों ऐसे कई सारे वॉलेटाइल कंपोनेंट्स के बारे में बताया है और बोला है कि हमारे इनर सोलर सिस्टम में जिंक भी दोस्तों एक वॉलेटाइल कंपोनेंट है जो कि हमें एस्ट्रॉइड से दोस्तों देखने को मिलता है। जब एस्ट्रॉइड यहाँ पे आते हैं ना तो उसके अंदर एक कंपोनेंट देखने को मिलता है। तो उसी के बारे में यहाँ पे चर्चा है जो कि करी गई है कि हमारे अर्थ के अंदर भी दोस्तों इस तरीके के कई सारे कंपोनेंट्स हैं जो कि हमारे सोलर सिस्टम के तरह ही हैं, तो उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो इससे क्या होगा कि इसके अंदर वाटर के कंपोनेंट भी देखने को मिलते हैं, जिससे हमें ये पता करने में मदद मिलेगी कि हमारे अर्थ का ओरिजिन कैसे हुआ है, अर्थ के में अंदर वाटर का ओरिजिन कैसे हुआ है, तो उसके अंदर डिस्कवरी में हेल्प मिलेगी। ये इसके अंदर चर्चा का विषय है जो कि बताया गया है। वो कैप की बात करें, लैंग्वार्ड का मतलब होता है जब आप बहुत ज़्यादा लेजी होते हो उसको कहते हैं। टॉर्पिड बहुत अच्छा वर्ड है, स्लगिश बहुत अच्छा वर्ड है। उसी प्रकार से यूफेमिज्म का मतलब होता है जब आप कोई फ्रेज या मेटाफर यूज करते हो ना, किसी भी ईडियम यूज करते हो उसको कहते हैं हम लोग। प्रॉक्सिमिटी मतलब पास में, विसिनिटी बहुत अच्छा वर्ड है, है ना। और एडजेंस एडज बोलते हैं ना, एडजेसेंट है, एडजेसेंट मतलब पास में एकदम। चलिए, इंसर्जेंसी का मतलब विद्रोह करना, है ना। और कॉल्यूट का मतलब कंबाइन करना, कॉन्स्पायर करना, आपस में मिलकर कोई काम करना। इसके अलावा करंट अफेयर का बैच आप सभी लोगों के लिए अवेलेबल है। एस एस सी की बेस्ट टीम आपको एस एस सी के सारे कोर्सेज आपके लिए लेके आई है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में U R O है, बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग का कोर्स, बायोलॉजी का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है। और नेट सेट और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आप जे आर एफ अड्डा करके एप्लीकेशन है, अपनी एप्लीकेशन है, वो डाउनलोड कर सकते हैं। आपको class twenty four app download करनी है, प्रिपरेशन में जाना है और यहाँ पे सारे कोर्सेज आपके पास अवेलेबल है। ठीक है, आज का पहला क्वेश्चन देखें तो यहाँ पे ह्यूमन ऑर्गन को लेकर है कि हमारे यहाँ पे ट्रांसप्लांटेशन जो है वो लीगल है।
अगर किसी का ब्रेन डेथ हो जाता है तो भी। क्या हमारे यहाँ पे दोस्तों डोनेशन अट्ठारह साल से कम उम्र का ही कर सकता है, ऐसा है क्या? नहीं है ना, तो ये गलत हो गया, पहला वाला सही हो गया। अगला सवाल आपका है लावनी को लेकर, ये कॉम्बिनेशन है ट्रेडिशनल सॉन्ग का और डांस का जो कि महाराष्ट्र में पॉपुलर है। ये पेशवास के टाइम पे ही ओरिजिनेट है जो कि हुई थी। कौन सा स्टेटमेंट गलत है? पहला वाला तो सही है, ओरिजिनेट पेशवास के टाइम पे नहीं हुई थी, फेमस हुई थी, तो ये गलत हो गया, वापस से ये आंसर हो गया। अगला सवाल है इलेक्शन कमीशन को लेकर, पॉलिटिकल पार्टी को नेशनल पार्टी कब रिकॉग्नाइज करते हैं? तब छह परसेंट दोस्तों टोटल वोट मिले आपको चार राज्यों के अंदर या लोकसभा इलेक्शन के अंदर, चार एम पी भी आपके चुने जाए, स्टेट पार्टी आपके चार राज्यों में हो, या फिर दो परसेंट टोटल लोकसभा की सीटें तीन राज्यों में मिल जाए। तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है दोस्तों, नेशनल पार्टी के ये तीनों ही क्राइटेरिया से ध्यान रखिएगा, पेपर में पचासों बार सवाल आता है। डी आपका सही जवाब होगा। इसी प्रकार से इलेक्शन कमीशन को लेकर है, इलेक्शन कमीशन का काम क्या होता है? रिकॉग्नाइज करता है पॉलिटिकल पार्टीज को, सिंबल एलोकेट करता है, पहला सही है। डिस्प्यूट रिजॉल्व करता है, model code of conduct release करता है, तीनों ही सही है, तो वापस से डी आंसर हो गया। ठीक है गाइस, तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, कल वापस मिलेंगे सेम टाइम सेम प्लेस।